हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आसीश मेरा चैनल एस टिक टॉक में आपको हरदिक स्वागत करता हूँ आज का ट्यूटोरियल मैंने भार्णियर कलिपर पर बनाया है दोस्तो ये वीडियो थोरा सा लंबा होगा लेकिन मैं गैरेंटी देता हूँ इस वीडियो को पूरा देखने क के बाद आपको जो गयन मिलेगा ओ जिन्देगी भर आप नहीं भूल पाएंगे इस टुटोरियल में मैं आपको जो बताऊंगा ओ है भार्णियर कलिपर में कौन-कौन सा पार्स रहता है और उसका क्या काम है मेन स्केल रिडिंग एंड भार्णिया स्केल रिडिंग कैसे ल क्या जाता है और कितने प्रोकर का भार्णियर कलिपर होता है इस वीडियो का लस्ट में अपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा यह मेरा आप से रिक्वेस्ट है इस वीडियो में मेरे साथ अंतक रहीएगा अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को जोरूर सब्स्रा करता हूं भार्णियर कलिपर ए लिनियर मेजरिंग इंस्ट्रुमेंट यह है भार्णियर कलिपर किसी बोस्तु का लेंध डायमिटर उसका थिकनेज एंड डेप्थ मिजरिमेंट करने के लिए यह इस्तेमाल होता है भार्णियर कलिपर दो स्केलो का डिफरेंट के उपर काम करता है आईए देख लेते हैं कौन-कौन सा पार्ट्स भार्णियर कलिपर में रहता है और उसका क्या काम है यह भार ओपर का स्केल इंच में है यह है भारणिया कलिपर का भार्णिया स्केल ये स्केल में स्केल के ओपर करता है इसमें वी तो टैम रब को सकेल है का स्केल है और ये lecture सा Clayton करता है और पर किसी बुस्तु का ऊटर मेंड मैं लेने के लिए इस है इंसेट कलीपर फीक्सट एंड स्लाइडिंग ज़ इंसेट कलीपर किसी बुष्तु का इंसेट मेजर्मेट लेने के लिए इसतेमल होता है यह fine adjustment thumb screw है इसको घुमा के भार्णिया skill को very finely adjust किया जाता है यह depth probe है यह main skill का पीछे रहता है sliding jaw को डाहिने तरफ slide करने से यह बाहर निकलता है यह किसी hollow cheese का depth measurement करने के लिए इस्तेमाल होता है यह locking screw है measurement लेने के बाद इसको घुमा के भार्णिया skill को main skill के साथ lock करने के लिए इस्तेमाल होता है इससे जो measurement लिया जा रहा है ओ परफेक्ट होगा अभी discuss करेंगे भार्णिया कलीपर से measurement कैसे लिया जाता है measurement लेने से पहले दो जो को एक साथ करना परेगा उसके बाद देखना परेगा भार्णिया skill का zero और main skill का जिरो का position इसमें तीन कंडिशन होता है फर्स्ट कंडिशन दो स्केलो का zero अगर एक ही लाइन में है तो instrument में कोई error नहीं है सेकेंड कंडिशन भार्णिया क्यालिपर का zero अगर main skill के zero का left side में है तो इन्स्ट्रुमेंट में नेगेटिव एरर है तर्ट कंडिशन अगर भार्णिया स्केल का zero में स्केल के zero का right side में है तो instrument में positive zero error है यह error का क्या effect होता है और कैसे निकाला जाता है वो इस वीडियो में बाद में बताऊंगा इस भार्णिया स्केल में दस बरा डिवीजन है जीरो से दस तक हर डिवीजन छोटा-छोटा 5 डिवीजन में डिवाइट किया हुआ है इसका मतलब भार्णिया स्केल में 10 गुना 5 पचास डिवीजन है आप दिखिए दो जो को एक साथ एटच करने के बाद भार्निया स्केल का जो लास्ट लाइन मतलब 50th division ओ मेन स्केल का 49 मिलीमीटर के साथ एक का मतलब हुआ हां इसका मतलब हुआ 50 भार्निया स्केल डिविशन 49 मिलीमीटर के बराबर है आप सीखेंगे list कांट कैसी निकला जाता है है लिस्ट कांट निकलने के लिए वन फर्नियर डिवीशन को वन मेन स्केल डिवीशन से माइनस करना परेगा हम जानते हैं वन मेन स्केल डिवीशन का मान है 1 mm परन्तु हम 1 भार्णियर डिविजन का मान नहीं जानते हैं उसको निकलना परेगा 50 भार्णियर डिविजन इकोल टो 49 mm 1 भार्णियर डिविजन इकोल टो 49 by 50 इकोल टो 0.98 mm इस भार्णियर कलिपर का लिस्ट काउंट है फॉर्मुला के अनुसार 1 mm-0.98 mm सब्सक्रास, में स्किल एकोल टो 0.02 mm कि इसी भार्णियर का लिस्ट काउंट का मतलब है उस कलिपर से सबसे चोटा उन ही मेजरमेंट लिया जाना सम्हबब है आप जानते है मेन स्किल का डिविजन का रिडिंग कैसे लेते हैं भाणियार कलिबर से measurement लेने का formula है main scale reading plus भाणिया subscribe into list count main scale reading के लिए हमको 21 यह देखना परेगा भाणिया स्किल का 0 main profile का कितना मिलेमिटार पूरा पर करके आया इसका मतलब भाणिया स्केल का 0 का left side का main skill का value लेना परेगा इस एक्जम्पल में आप देख सकते है भार्णिया स्केल का 0 में स्केल का 25 mm पर करके आया और 25 mm और 26 mm के बीच में है इस से हमको में स्केल डिडिंग मिल गया हो है 25 mm अब निकलना है भार्णिया स्केल डिडिंग इसके लिए देखना परेगा भार्णिया स्केल का कौन सा डिविजन में स्केल का डिविजन के साथ एकदम बरावर में है ओही होगा भार्णिया स्केल डिविजन एक्जम्पिल में आप देख सकते है भार्णिया स्किल का नाइंद बड़ा डिविशन मतलब 45 चोटा डिविशन में स्किल का 70 मिलिमेटर लाइन के साथ एक लाइन में है इस से भार्णिया स्किल का रीडिंग मिल गया ओ है 45 मेन स्केल डिजिय से अफ़ाइनल डिजिय कैसे करते हैं बताऊंगा भागणी जिस्ट दो से मार्टिपय करके जो मिलेगा एक मानेशन के साथ एट करना पर एग़ा जो example मैंने दिखाया उसमें main scale reading है 25 mm, भार्णिया scale reading है 45, list count है 0.02 mm, so final reading है 25 plus 45 into 0.02 mm equal to 25.9 mm, अभी सिखेंगे positive 0 error क्या है और उसको कैसे निकला जाता है, positive 0 error के बारे में मैंने पहले ही बता दिया, आप positive 0 error का value क्या है वो देख लेते हैं, इस error को निकलने के लिए दोनों जाओ को एक साथ करने के बाद देखना पड़ेगा, भार्णिया scale का कौन सा division, main scale का division के साथ एक line में है, मतलब को इंसाइड लाइन देखना पड़ेगा, भार्णिया scale का जो division को इंसाइड किया हुआ है, उसको list count से multiply करने के बाद, जो भैलो मिलेगा वो ही positive zero error है, पहले इस भार्णिया कैलिपर का list count निकलते है, आपको complete knowledge देने के लिए मैं दूस्टर टाइप का भार्णिया कैलिपर लिया हूँ, अगर इस कैलिपर में error नहीं होता, तो भार्णिया scale का 10th division, main scale का 0.9 cm और 9 mm के बराबर होता, इसका मतलब 10 भार्णिया division equal to 0.9 cm, 1 भार्णिया division equal to 0.9 divided by 10 cm equal to 0.09 cm, इस main scale का सबसे चोटा division है, 0.1 cm और 1 mm, फर्मूला के अनुसर list count होगा, 0.1 minus 0.09 cm equal to 0.01 cm, आप ध्यान से देखिए, भार्णिया scale का 6th division, main scale का एक division के साथ एक ही लाइन में है, तो इस भार्णिया कैलिपर का positive 0 error है, 6 into 0.01 equal to 0.06 cm, positive 0 error निकलने का जो तरीका मैंने बताया, वो same to same apply करना परेगा negative 0 error निकलने के लिए, देखिए, इसमें 7th division coincide किया हुआ है, इसका मतलब इस भार्णिया कैलिपर का negative 0 error है, 7 into 0.01 cm equal to 0.07 cm, आप देख लेते हैं, error वाला कैलिपर से measurement लेने के बाद उसको कैसे correction किया जाता है, positive 0 error को correction करने के लिए, error को final reading से minus करना परेगा, और negative 0 error को correction करने के लिए, error को final reading के साथ add करना परेगा, आईए कुछ measurement लेने का तजबीत देख लेते हैं, भार्णियर कलिपर तिन टाइप का होता है, analog भार्णियर कलिपर, dial भार्णियर कलिपर, digital भार्णियर कलिपर, आप practical करके आपको दिखाऊंगा, चलिए, चलते हैं, इतना दुर तक मेरे साथ रहने के लिए, बहुत बहुत सुक्रिया, हमको थुरा सा और बाक्त दीजिए, बहुत सुक्रियर के लिए, बहुत सुक्रियर के लिए, इस पेन का आउटसेट डाइमेटर मेजर करके आपको दिखाऊंगा, देखिए, भार्णिया स्किल का जीरो, में स्किल का 7 मिलिमीटर और 8 मिलिमीटर के बीच में है, इसका मतलब में स्किल रिडिंग है 7 मिलिमीटर, आप देखना परेगा, भार्णिया स्किल का कौन सा डिविशन में स्किल का किसी भी डिविशन के साथ एक ही लाइन में है, देखिए, 23rd भार्णिया डिविशन को इन्साइट किया हुआ है, इस से हमको भार्णिया स्किल रिडिंग मिल गया, ओ है 23, आईए देख लेते हैं इस पेन का आउटसाइड डायमीटर क्या होगा, इस पेन का आउटसाइड डायमीटर है, 7 प्लास 23 इन्टू लिस्ट काउंट 0.02 मिलिमीटर इकोल टू 7 प्लास 0.46 मिलिमीटर इकोल टू 7.46 मिलिमीटर, कैसा लागा मेरा ट्यूटोरियल को कमेंट करके जोरूर बताइएगा, अच्छा लगने से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मात भूलिएगा, एक नया टूपिक लेके आगला टूटोरियल में फिर से मुलाकत होगा, अलवीदा,